Hello students, this is Komal, your SST educator. Welcome back to your favorite channel Magnet Brains. Magnet Brains आपको प्रोवाइड कराता है हाई क्वालिटी एजुकेशन, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट, किंडरगार्टन से लेके क्लास ट्वेल्थ तक की। cbse बोर्ड के कोर्सेज के साथ साथ आपको अदर स्टेट बोर्ड के भी कोर्सेज अवेलेबल है इन हिंदी मीडियम, जैसे कि UP board, Bihar board, Delhi board के कोर्सेज प्रॉपर सिस्टमैटिक वे में, कोई दिक्कत परेशानी भाई आपको नहीं होगी। डेली प्रैक्टिस सेट्स के क्वेश्चंस भी मिलेंगे, प्रैक्टिस भी करते जाइएगा। ई बुक्स और E-Notes की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है, तो भटकने की बात नहीं बनती है। भाई हम करेंगे हमारे History सेक्शन का Chapter 4, जिसका नाम है Tribals, Dikus & the Vision of a Golden Age। ये भाई ब्रिटिशर्स हम पढ़ रहे हैं मॉडर्न History, तो इस तरीके से ट्राइबल ग्रुप के लोग, इस तरीके से हम उनके बारे में पढ़ेंगे कि क्या कंडीशन रही है, सब कुछ जानेंगे, कैसे कौन आए, बिरसा मुंडा बड़े फेमस जिनका नाम आपने सुना होगा, उनके बारे में क्या जो उन लोगों की उनकी ट्राइब्स की कंडीशन थी ड्यूरिंग द ब्रिटिश रूल, ये सब हम पढ़ेंगे। ठीक है, तो tribals मतलब जो ट्राइब्स रहती है ना, उनके अकॉर्डिंग भाई वो कैसी चीज़ें फॉलो करते हैं और कैसे उनकी लाइफ में इंपैक्ट पड़ रहा था just because of British rule, Dikus और vision of a golden age. Chapter को ओवरव्यू देखेंगे और Introduction देखने वाले हैं भाई Chapter की शुरुआत। आपको क्या करना है, फटाफट से लाइक का बटन दबा देना है, शेयर कर दीजिए अपने क्लासमेट्स में कि भाई History सेक्शन में आ गए हैं, उसका Chapter 4 हम पढ़ने वाले हैं। करें स्टार्ट, चलो सो Introduction देखेंगे भाई Chapter Overview में। How did tribal groups live, ये जो ट्राइबल ग्रुप्स हैं, हम बोलते हैं ट्राइब्स हैं, जनजाति वगैरह हम जो बोलते हैं, तो ये रहती कैसे हैं, इनका रहन सहन कैसा होता है, क्या काम करते हैं, क्या कमाते खाते हैं, कैसे जीते हैं, जीविका कैसे चलती है, लाइवलीहुड कैसे चलती है, पहले तो वो देखेंगे। How did colonial rule affect tribal life, जब इनकी लाइफ समझ लेंगे कि भाई ये लोग जीते कैसे हैं, क्या काम करते हैं, भाई कैसे अर्निंग होती है, क्या काम करते हैं, कैसे जीते हैं, कौन कौन इनके रूल्स रेगुलेशंस, चीज़ें, ट्रेडिशन, कस्टम, ये सब देखेंगे। उसके बाद हमें देखेंगे कि ऐसे इनके रूल्स, रेगुलेशन, ट्रेडिशन, कस्टम, इनके कुछ अपने नॉर्म्स होंगे जिन पर इम्पैक्ट पड़ा just because of colonial rule, यानी ब्रिटिश रूल। जब ब्रिटिशर्स आए तो कैसे इनकी लाइफ्स में इम्पैक्ट पड़ा, ये हम देखेंगे। फिर क्लोजर लुक और अच्छे से इन चीज़ों के बारे में जानेंगे और समझेंगे। Chapter हमारा फिर एंड हो जाएगा। उसके बाद हम क्या करेंगे, ncert सॉल्यूशंस करेंगे, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस करेंगे, फिर इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस करेंगे और कंप्लीट Chapter रिवीजन होने वाला है। वही पैटर्न जो हम फॉलो करते हैं, कोई बदलाव नहीं होगा, ठीक है, वही सेम पैटर्न Chapter इस तरीके से, और Chapter बहुत ही इंटरेस्टिंग और इंपॉर्टेंट है भाई। करें स्टार्ट बाय Introduction, चलो। In 1895, a man named Birsa was seen roaming the forests and villages of Chota Nagpur in Jharkhand. अब कह रहे हैं भाई कि इन 1895, जब ब्रिटिश का शासन चल ही रहा था उस वक्त, तो इन 1895 क्या हुआ था भाई 1895 में?
In 1895, a man named Birsa was seen roaming the forest and villages of Chota Nagpur in Jharkhand. मतलब एक भाई कोई आदमी दिखा जो रोम मतलब इधर उधर घूम रहा था, जा रहा था फॉरेस्ट में, जिसका नाम क्या था, बिरसा। फॉरेस्ट और विलेजेस में दिखता था, छोटा नागपुर जो झारखंड में, ठीक है, वहां पे दिखता था। कौन? बिरसा नाम का एक मैन, ठीक है। 1895 की बात है, मतलब होता है ना जैसे घूमते फिरते दिखते या नजर में आते, roam. People said he had miraculous power, he could cure all diseases and multiply grain. अब भाई ज़माना है ट्राइब्स वगैरह और पुराना वो ज़माना, तो भाई सुपरस्टिशियस लोग, अंधविश्वासी लोग आज भी बहुत हैं जो मान लेते हैं अगर कोई कुछ बता देगा तो। उस ज़माने की तो बात कर रहे हैं, तो ये कह रहे हैं कि लोग ऐसा मानते थे इनको देख के, बिरसा को देख के उनको ये माना जाता था कि इनके पास कोई मैजिकल पावर्स हैं, कुछ इनमें ना अद्भुत शक्तियां हैं, कुछ तो है इनके पास। क्यों? क्योंकि ये सारी बीमारी को क्योर कर सकते हैं, मतलब कोई भी डिजीजेस, कोई बीमारी है उसका इलाज कर सकते हैं, ठीक है। और जो हमारे अनाजों को मल्टीप्लाई कर देंगे, हमारे जो खेत हैं, जो हमारे अनाज है उसको क्या कर देंगे, उसको मल्टीप्लाई कर देंगे। तो इनके पास क्या है बेसिकली, इनके पास मिरेकुलस पावर है। Birsa himself declared that God had appointed him to save his people from trouble. अब भाई बिरसा, उन्होंने भी खुद ये चीज़ खुद के लिए डिक्लेयर करी, उन्होंने बताया कि भाई भगवान ने उनको अपॉइंट करा है, उनको ये काम दिया है लोगों को भाई अत्याचारों से बचाने के लिए, किसी भी चीज़ की प्रॉब्लम से बचाने के लिए, लोगों को <coughs> बचाने के लिए मुझे बेसिकली मुझे भगवान ने भेजा है, मैं उनका दूत हूँ, ऐसा वो खुद भी कहते थे। तो जब वो खुद कह रहे हैं तो लोग भी मानते थे कि भाई हाँ इनके पास पावर है। अब जब हमें लगता है ना कि किसी के पास कोई चमत्कारिक शक्ति है तो हम अपनी परेशानी ले लेके जाते हैं, फिर वो कुछ भी उपाय बताए, कुछ भी बोले, हम बिल्कुल आंख बंद करके फॉलो करते हैं, ठीक है। तो उस ज़माने की बात कर रहे हैं तो भाई लोग मानते थे, वो खुद ही कहते थे कि मुझे भगवान ने भेजा है, मैं भगवान का दूत हूँ। Birsa himself declare that God had appointed him to save his people. अपने भाई जो उसके अपने लोग हैं, अपनी जाति के लोग हैं, उनको बचाने के लिए भाई भगवान ने उन्हें भेजा है। Free them from slavery of Dikus outsiders, मतलब जो आउटसाइडर हैं, दीकूज हैं, उनकी स्लेवरी से बचाने के लिए, ठीक है। जिस तरीके से भाई लोग इन्हें परेशान करते हैं, इन, इन, इन पर ट्रबल, ये सारी चीज़ें, ठीक है। Soon thousands began following Birsa, believing that he was Bhagwan, God, and had come to slave all the problem, solve all the, uh, all their problems. अब भाई धीरे धीरे जब उन्होंने खुद बोला, लोग मानने भी लग गए कि मैं क्या, जो आउटसाइडर्स हैं, जो दीकूज हैं, जो आउटसाइडर्स हैं, उनसे बचाने के लिए आपको, आपके लिए आया हूँ। तो उन्होंने बोला कि सून, अब जब उनने बोला तो लोग इनको फॉलो करने लगे, सब क्या करने लग गए, सब फॉलो करने लग गए। तो सून इस बात को लेके सब बिलीव करने लग गए that he was भगवान, भाई वो गॉड है, and had come to solve all their problems, मतलब कोई भगवान आए भाई जो हमारी प्रॉब्लम्स को क्या कर देंगे, सॉल्व कर देंगे। एक ऐसे भगवान आए जो हमारी प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर देंगे। तो ऐसा भाई क्या करा, इन्होंने माना, क्योंकि लोग कह ही रहे थे कि इनके पास कुछ पावर है। वो खुद से कह रहे थे कि मैं आप लोगों को जो बाहर के लोग हैं उनसे, उनके अत्याचारों से वही बचाने आया हूँ, स्लेवरी ऑफ Dikus आउटसाइडर्स। और ऐसे ही करते करते बात बढ़ी, आग की तरफ फैली और लोग इन्हें क्या मानने लगे, अपना भगवान मानने लगे, ऐसा भगवान जो उनकी हर किसी हर टाइप की दिक्कत को सॉल्व करेगा। आया समझ में? ये देखो ये इमेज है, women of Dongria Kandha tribe in Orissa wade through the river on the way to the market. मतलब इस तरीके से देखो जा रही है, मार्केट जा रही है इस तरीके से रिवर से होते हुए, ठीक है। कांधा ट्राइब इस तरीके से ई लगा लो। आया समझ में? ऐसे काम करते हैं, ऐसी लाइफ चलती है, कपड़े इनका पहनावा ऐसा होता है। आगे बढ़े, चलो। Birsa was born in a family of Mundas, a tribal group that lived in Chota Nagpur. Birsa भाई वो एक फैमिली, कौन सी फैमिली में बॉर्न हुए थे? मुंडास की फैमिली, फैमिलीज ऑफ मुंडा एक ट्राइबल ग्रुप है। हम बोलते हैं ना ट्राइब्स, आपकी ट्राइब का नाम क्या है, तो इसी ट्राइबल ग्रुप है जिसको मुंडा बोलते हैं। उस फैमिली में, मतलब उस ग्रुप में ही पैदा हुए थे कौन? बिरसा, ठीक है। जो कहाँ रहते थे? छोटा नागपुर में। But his followers included other tribals of the region, Santhals and Oraons. अब जो उनके फॉलोअर्स थे वो भी इंक्लूड करते हैं, but his followers included other tribals of the regions, मतलब जो उनके फॉलोअर्स हैं, जो बिरसा के फॉलोअर्स हैं, उन्होंने अदर टाइप्स को भी इंक्लूड करा हुआ है, जैसे संथल्स और Oraons. All of them in different way were unhappy with the changes they were experiencing and the problems they were facing under British rule. अब भाई बात जो भी हो, बट बात एक बात ये थी, सबका एक कॉमन प्रॉब्लम ये था कि जो अत्याचार, जो दिक्कत परेशानी वो किसके कारण झेल रहे थे, जो आउटसाइडर आए थे, मतलब जो ब्रिटिश रूल थे उनके कारण जो परेशानी दिक्कत इन्हें डेली लाइफ में और जो इनकी ज़िंदगियों को बहुत ज़्यादा बर्बाद कर रही थी, परेशान कर रही थी इन्हें, तो सबको प्रॉब्लम हो रही थी। तो all of them in different way were unhappy, मतलब सबकी अपनी अपनी दिक्कत थी भाई ब्रिटिश रूल से, तो अलग अलग तरीकों से तरीकों से ही सही, बट सब कोई परेशान थे, अनहैप्पी थे। The changes they were experiencing and the problems they were facing under British rule. क्यों? क्योंकि जो बदलाव ब्रिटिशर्स ला रहे थे, ब्रिटिशर्स जो भी चेंजेस ला रहे थे अपने अकॉर्डिंग में चीज़ें करना, चीज़ों को ऑपरेट कराना, गांव ट्राइब्स चाह रहे थे कि सब हमारे हिसाब से चले। क्यों? क्योंकि टेरिटरी बना रहे थे, टेरिटरी ऑलमोस्ट बना ही ली थी, इसी के उसमें लगे थे कि भाई हम क्या करें, ज़्यादा से ज़्यादा भाई पैसा अर्न करें, तो सब चीज़ अपने हिसाब से चलेंगे ना। हमने क्या देखा था चैप्टर फर्स्ट में कि ये लोग हर चीज़ का सर्वे भी करते थे, छोटे से छोटे गाँव, कोई भी पेड़, हर चीज़ का क्या करते थे, हर चीज़ का सर्वे ये लोग करते थे। तो भाई काम के लिए कर रहे हैं, सर्वे कर रहे हैं, तो ऐसे यहाँ तक भी बात पहुंची, इन पर भी इम्पैक्ट पड़ा, तो लोग हर तरीके से परेशान थे कि ये जो भी बदलाव है ब्रिटिश रूल वाले ला रहे हैं, ब्रिटिशर्स ला रहे हैं, इनको परेशानी हो रही है। Their familiar way of life seem to be disappearing. अब भाई जो उनका तरीका है रहने का, जो जिस तरीके से वो रहते हैं, जो उनके कस्टम्स वो फॉलो करते हैं, वो सब क्या हो रहा है, डिसअपियर हो रहा है। ऐसा लग रहा है कि जो लाइफ हम जीते हैं, जो हमारी ज़िंदगी चलती है, उसको क्या, वो धीरे धीरे धुंधली हो रही है, हट रही है। Their livelihoods were under threat. Livelihood भाई जीविका, भाई खाना पीना कपड़ा मकान, ये जो भी लाइवलीहुड है, जो कमाना, ये सब खतरे में थी। क्यों? क्योंकि ब्रिटिशर्स अपने अकॉर्डिंग चीज़ें कर रहे थे मनमानी, तो इन तक भी खतरा था, तो इनकी लाइवलीहुड तक खतरे में थी, तो सब परेशान थे। अब भाई जब जीना, जीने की जो जीविका की जो चीज़ें वो तक खतरे में है तो इंसान भाई दुखी तो होगा। And their religion appear to be in danger. अब उनका जो रिलीजन है वो भी भाई डेंजर में, ऐसा लगा कि भाई वो भी खतरे में। जो उनका रिलीजन है, जो उनकी कस्टम है, जो उनका धर्म है, वो भी उन्हें लगने लगा कि अब ये डेंजर में। क्यों? क्योंकि पूरी तरह से हमने देखा था ना कि कॉलोनाइजेशन कर ही रहे थे। कॉलोनाइजेशन में क्या होता है, जब कल्चरल, सोशल सब तरीके से जब एक ज-, एक जगह के दूसरी जगह पे पूरा सोशल, कल्चर, पॉलिटिकल हर तरीके से, इकोनॉमिक तरीके से अपने हिसाब से चीज़ें चलाएं तो भाई यही होता है कॉलोनाइजेशन, औपनिवेशिक रूल। तो ऐसे ही भाई इनके रिलीजन, इनकी हर चीज़ लाइवलीहुड में इम्पैक्ट पड़ने लगा था, just because of what, just because of British rule. ये ब्रिटिश रूल के कारण भाई इनको परेशानी होने लग गई थी। आगे बढ़े, देखते हैं what problems did Birsa set out to resolve. अब भाई जो प्रॉब्लम्स है बिरसा ने क्या सेट आउट करी, मतलब उनको क्या सोचा उन्होंने भाई कि कैसे भाई प्रॉब्लम को अब रिजॉल्व करेंगे। क्यों? क्योंकि उनको तो वैसे भी लीडर हेड मानते थे, भगवान मानते थे। Who were the outsiders being referred to as Dikus? वो जो आउटसाइडर कौन थे जिनको क्या माना जाता था, जिनको रेफर करा जाता था एज डीकूज, जिनको क्या माना जाता था कि भाई ये डीकूज है। आउटसाइडर को क्या बोला जाता था, Dikus. And how did they enslave the people of the region? और कैसे भाई इन्होंने जो लोगों को, जो लोग थे भाई, एक तो आउटसाइडर है, बाहर से आके आप क्या कर रहे हो, हमारे रीजन को क्या कर रहे हो, हम लोगों को मतलब जो अदर रीजन या हमारे रीजन को स्लेव बना रहे हो, दास बना रहे हो, कैसे इन्होंने ये करा। What was happening to the tribal people under the British? जो ट्राइबल ग्रुप्स थे, जो बेचारे ट्राइबल पीपल थे, जो जनजाति थी, कैसे उनको इम्पैक्ट पड़ रहा था, कैसे वो सहते थे अंदर ब्रिटिश रूल, मतलब क्या क्या उनको परेशानी हो रही थी। How did their life change, उनकी जिंदगी कैसे बदली, उनकी लाइफ बदली कैसे। These are some of the questions you will read about in this chapter. ये जो क्वेश्चंस है ना, ये तीन चार, ये हम इस चैप्टर में पढ़ेंगे, तब हमें आंसर मिलेगा कि कैसे भाई बिरसा मुंडा ने, जो बिरसा है उन्होंने रिजॉल्व करने के लिए चीज़ें सोची, उसके बाद कैसे ये जो आउटसाइडर थे इन्होंने आ, ये लोग आए और इन्होंने स्लेव बनाया, फिर क्या क्या हो रहा था भाई ट्राइबल ग्रुप के साथ ब्रिटिश रूल के अंदर, और कैसे इनकी ज़िंदगियाँ पूरी तरह से बदलने लग गई। तो ये सारा सब कुछ हम क्या करेंगे इस चैप्टर में भाई पढ़ेंगे। ठीक है, आगे बढ़े, चलो। You have read about, read about tribal societies last year. आप लोगों ने last year that mean seventh class में ट्राइबल सोसाइटीज़ के बारे में पढ़ा होगा। सेवेंथ क्लास में आपने ट्राइबल सोसाइटीज़ के बारे में क्या करा होगा, ट्राइबल सोसाइटीज़ के बारे में पढ़ा होगा। Most tribes had customs and rituals that were very different from those laid down by Brahmans. अब भाई ब्राह्मण्स लोग जो होते हैं, जो पंडित लोग होते हैं, उनके अपने रूल्स रेगुलेशंस होते हैं। अभी जो tribals लोग हैं इनके अपने रूल्स रेगुलेशन है। तो आपने लास्ट ईयर सेवन्थ में चीज़ पढ़ी तो ये देखा होगा कि कैसे भाई इनके कस्टम, इनके ट्रेडिशन, इनका भाई जो भी रीति रिवाज सब किससे अलग थे, जो ब्राह्मण्स थे उनसे अलग थे।
These societies also did not have the sharp social division that were characteristics of caste societies. ये जो सोसाइटीज थी, जो समाज बना हुआ था, ये कैसा था? These societies also did not have the sharp social division, मतलब एक प्रॉपर सोशल डिवीजन नहीं था। शार्प हम बोलते हैं ना बिल्कुल प्रॉपर तरीके से, that were characteristic to of social caste societies, मतलब जिसको हम बोलते हैं ना कास्ट सोसाइटी, कास्ट सिस्टम जो था, कास्ट सिस्टम तो हमारे यहाँ शुरू से ही चला रहा है, वन सिस्टम कि भाई ब्राह्मण, क्षत्रिय, वर्ण, शूद्र, इस तरीके से। All those who belong to the same tribe thought of themselves as sharing common ties of kinship. अब जो भाई सेम ट्राइब से बिलोंग करते थे उनको एक होता है ना कि अपना एक जैसा, कि भाई हम हाँ एक जैसे हैं तो हम एक हैं, इस तरीके से। तो all those who belong to the same tribe, जो सेम ट्राइब से बिलोंग करते थे, thought of themselves as sharing common ties of kinship. क्या सोचते थे भाई खुद को, जैसे कॉमन टाइप ऑफ किनशिप कि हम भाई एक जैसे इस तरीके का। However, this did not mean that there were no social and economic differences within tribes. हाँ, पर ऐसा नहीं है कि जो जो ट्राइब्स हैं उनके बीच में किसी भी प्रकार का डिफरेंस ना हो। ट्राइब्स हैं, ठीक है भाई, जनजाति हैं, हम बोलते हैं ना, हम इमेजिन करते हैं एक जैसे होंगे, बट नहीं, उनमें भी किसी भी प्रकार का सोशल और इकोनॉमिक डिफरेंस होता है। कैसे इकोनॉमिक कंडीशन है, बहुत ज़्यादा गरीब जनजाति है या ठीक ठाक, मतलब उनकी भी कुछ अर्निंग वो रहती होगी ना, लाइवलीहुड, भाई वो भी काम करते होंगे जीविका के लिए, तो उनकी इकोनॉमिक कंडीशन, उनकी सोशल कंडीशन दूसरी ट्राइब से कैसे डिफर करती है, ये रहता था। मतलब ऐसा नहीं था कि सब कुछ एक जैसे ही था, इनके बीच में भी डिफरेंस था, मतलब अलग अलग इनके अपने तरीके होंगे, इनकी इकोनॉमिक लाइफ होगी, इनकी सोशल लाइफ होगी। तो ये क्या है, ये सब हम पढ़ने वाले भाई इस चैप्टर में। तो बेसिकली चैप्टर किसके रिगार्डिंग रहेगा, ट्राइबल लोगों की कंडीशन कैसी थी ड्यूरिंग द ब्रिटिश रूल, कैसे इनकी ज़िंदगियां बदली, कैसे इन्होंने कोप अप करा, ये सब हम पढ़ने वाले भाई इस पर्टिकुलर चैप्टर में। आया समझ में? स्टार्टिंग कहाँ से हो गई भाई हमारे बिरसा भाई, उन्होंने कैसे करा, ये क्वेश्चंस जो हमने देखे थे ना पीछे, इस तरीके से कि कैसे इनकी ज़िंदगी बदली, कैसे भाई इन्हें स्लेव बनाने की कोशिश की गई और इनकी लाइफ में चेंज आया। ठीक है, आया समझ में? कोई कंफ्यूजन दिक्कत तो नहीं आता? तो ये इस पर्टिकुलर चैप्टर में हम पढ़ने वाले हैं। सो, इसी के साथ भाई हमारे चैप्टर का ओवरव्यू और उसका इंट्रोडक्शन एंड होता है। आई होप आपको बहुत अच्छे से समझ में आया होगा कि आने वाले दिनों में, आने वाले सेशंस में बेसिकली हम क्या पढ़ने वाले इस चैप्टर के बारे में, क्योंकि हम नॉर्मल लोग का तो पढ़ ही रहे हैं कि ऐसा ऐसा हुआ, ऐसा ऐसा किया, राजा महाराजा के साथ ये हुआ, बट ट्राइबल ग्रुप्स भी तो थे, उनके साथ क्या हुआ, उनकी ज़िंदगी कैसी थी, ये भी जानना ज़रूरी है। तो हम क्या करेंगे भाई, इस पूरे चैप्टर में ये सब जानेंगे। आप क्या कर दीजिए, फटाफट से लाइक कर दीजिए और कॉमेंट करके बता दीजिए कि मैम समझ में आ गया है इंट्रोडक्शन। इसी के साथ ही वीडियो एंड होती है। अगर आप और भी वीडियो के लेक्चर्स देखना चाहते हैं तो आप Magnet Brains के यूट्यूब चैनल, एप्लीकेशन और वेबसाइट पे देख सकते हैं। E-Notes और ई बुक्स के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है। ये हाई क्वालिटी के कोर्सेज हैं जैसे कि cbse board, Delhi board, Bihar board, UP board, MP board, Rajasthan board, Vedic maths, crash course, spoken English courses आपको अच्छी क्वालिटी में और 100% फ्री अवेलेबल है। आप हमें अदर प्लेटफॉर्म पर भी फॉलो कर सकते हैं, फेसबुक, इंस्टाग्राम, एक्स, टेलीग्राम और व्हाट्सएप पे। ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। अपना ख्याल रखें। Thank you so much for watching.